क्या MP में हुआ सर तन से जुदा कांड? फोन पर जिर तन से जुदा की धंकी का रास क्या? बीटेक छात्र की मौत का सच क्या? रेल की पट्री पर मिली छात्र की लाश पर सवाल? जी, तमाम सवालों के भी सबसे बड़ा सवाल पूरे देश में यही गूंज रहा है या वो किसी पड़ी साजिश का संकेत है? आखिरकार इंजीनरिंग के छात्र निशांक की मौत क्यों सस्पन्स बन गई? दरासल रविवार की शाम थी जब इंजीनरिंग के छात्र की मौत की खबर आई खबर ये कि निशांक राथोर की लाश रेलवे की पट्री पर दो हिस्सों में मिली मगर पुलिस ने इसे आत्म हत्या के एंगल से देखा इस घटना से पहले निशांक के पिता को एक मैसिज आया और इस मैसिज ने आत्म हत्या की ठियोरी की धजियां उड़ा दी और पूरे के पूरे मामले ने रहसे की चादर ओड़ ली क्योंकि उस मैसिज में कुछ और नहीं बलकी सिर्थ तन से जुदा का मैसिज लिखा था अब निशांक के पिता उमा शंकर राथोर ने अपने बेटे के मोबाईल से आये मैसिज के बारे में जब पुलिस को बताया तो सब के होश वाक्ता हो गए क्योंकि उस मैसिज में जो लिखा था अब वो भी देखिए उस मैसिज में लिखा था राथोर सहार बहुत बहादूर था आपका बेटा गुस्ताक नभी की एक सजा सर दन से चुदा सारे हिंद काफिरों को बता देना नभी से गुस्ताकी नहीं इतना ही नहीं उसके इंस्टाग्राम और वटसब पर भी उसके फोटो के साथ उसके मैसिज को डीपी तक में लगाया गया इस मैसिज के बाद बीटेक्स स्टूडेंट निशांक रातोर की मौत की कुथी और उलच चुकी है और सवाल सबसे बड़ा ये कि ये मैसिज किसने और क्यों भेजा सवाल तो ये भी खड़ा होता है कि क्या ये मैसिज निशांक को पहले भी मिले क्या निशान्त ने हाली में कोई ऐसी पोस्त साजा की जिस पर एत्रास था और सवाल ये भी कि कहीं ऐसा तो नहीं कि पुलिस को बर्गलाने के लिए सिर्थ तन से जुदा वाला मैसिज फॉर्वेट किया गया ऐसे कई सवाल पुलिस को परिशान किये हुए हैं और देश इस सवालों के भीतर खिर चुपा है वहीं तमान सवालों के बीच पुलिस के हाथ एक सीसी टीवी भी लगा है उस सीसी टीवी में वैसे तो कुछ विवादित नहीं है बस एक स्कूटर और बाइक जरूर दिखाई दे रहे हैं जिसके बारे में कहा जा रहा है कि जो स्कूटर नजर आ रहा है उस पर निशान की सवार है और शुरुवाती जाच में ये बात सामने आई कि ये स्कूटर किराय पर लिया गया था और निशान स्कूटर पर सवार होकर नर्मना नगर की तरफ जा रहा है ऐसे में सवाल यहीं खड़ा होता है कि अगर वो शहर के बाहर की तरफ बसे नर्मदा नगर की तरफ जा रहा था तो फिर शहर के भीतर रेलवेट ट्रैक पर उसकी लाश कैसे पहुँची? क्या निशांग के साथ कोई और भी था जो आगे या पीछे था? क्या निशांग को किसी ने वापस शहर की तरफ आने के लिए कहा था? अगर नहीं तो फिर शहर के बीच और बीच रेलवेट ट्रैक पर वो कैसे पहुँच गया? तो ऐसे में सवाल कई हैं और छात्र की मौत की साजिश की तरफ संकेत दे रहे हैं और इस साजिश के तार कहीं और जुड़ते हुए भी दिखाई दे रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं वाकई में निशान के साथ कोई आज साही हुआ फिरो रिपोर्ट यूस्वल इंडिया